इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Foxstat 40 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल गठिया के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। गाउट तब होता है जब आपके शरीर में बहुत अधिक यूरिक एसिड होता है और यह क्रिस्टल में बन जाता है जो आपके जोड़ों के आसपास दिखाई दे सकता है, जिससे जोड़ों में दर्द और सूजन हो सकती है। यह दवा यूरिक एसिड के स्तर को कम रखने में मदद करती है। Foxstat 40 Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। जब आपको गाउट का दौरा न पड़ रहा हो तब भी आपको इसे अपने चिकित्सक द्वारा अनुशंसित अनुसार लेते रहना चाहिए। यदि आप रुक जाते हैं तो आपके जोड़ों में अधिक क्रिस्टल बनने के कारण आपके लक्षण और खराब हो सकते हैं। आप अपने आहार में कुछ बदलाव करके, जैसे शराब और मांसाहारी भोजन से परहेज और बहुत सारे तरल पदार्थ पीकर अपनी मदद कर सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव सिरदर्द, दस्त, मतली और त्वचा पर लाल चकत्ते हैं। जब आप पहली बार दवा लेना शुरू करते हैं तो आपको गाउट के लक्षणों में अस्थायी वृद्धि का अनुभव हो सकता है, जोड़ों में तेज दर्द, गर्मी और लालिमा की शुरुआत। हालांकि दवा लेना बंद न करें। आपका डॉक्टर इन लक्षणों को कम करने या रोकने में मदद करने के लिए कुछ दर्द निवारक और अतिरिक्त दवाएं सुझा सकता है। अपने चिकित्सक को तुरंत बताएं यदि आपको जिगर की बीमारी के लक्षण जैसे लगातार मतली, गहरे रंग का पेशाब या आंखों या त्वचा का पीला पड़ना है। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको हृदय की कोई समस्या, स्ट्रोक, थायराइड की समस्या या गुर्दे या यकृत की समस्या है। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा से बचना सबसे अच्छा है। अपने डॉक्टर से जांच करें। इस दवा को लेते समय आपको नियमित रक्त परीक्षण की आवश्यकता होगी ताकि यह जांचा जा सके कि आपका लीवर ठीक से काम कर रहा है या नहीं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।